दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने ALP 2024 के एग्ज़ाम में अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर सकते हो, अच्छा कर सकते हो। हम कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करेंगे जो कि आपकी तैयारी में हेल्पफुल रहेंगे। शायद आप वो कमी छोड़ रहे हो या फिर शायद आप वो गलती कर रहे हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। ALP 2024 में जिस जिसने फॉर्म भरा है, सीधी सी बात है वो तैयारी कर रहा होगा। तो आपको पहला पॉइंट है कि आपको टॉपिक वाइज पढ़ना है, ठीक है, और सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना है। ये नहीं कि आप पढ़े ही जा रहे हैं और वो चैप्टर सिलेबस में ही ना हो, वो पेपर में ही ना आ रहा हो, ठीक। टॉपिक वाइज पढ़ने से फायदा होता है कि आपके चीज़ें मिक्सअप नहीं होंगी, एक के बाद एक के बाद एक चलती रहेंगी। आप चैप्टर्स वगैरह जब सब पढ़ लेंगे तो इसके अलावा भी आपको कई सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, जैसे कि स्क्वायर्स एंड क्यूब्स और उनके स्क्वायर रूट और क्यूब रूट। इससे क्या फ़ायदा मिलता है, एक तो इन पर डायरेक्टली क्वेश्चंस भी आते हैं, और दूसरी चीज़ ये जब आपको आती होंगी, याद होंगी, तो ये क्वेश्चंस में आपको सॉल्व करते हुए स्पीड बढ़ना, बढ़ाने में हेल्पफुल होंगी। अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी है, टेबल अच्छे हैं, तो सीधी सी बात है आप कोई भी कैलकुलेशन जल्दी कर लेंगे। इसके लिए एक पॉइंट और बताता हूं कि जब आप घर पे बैठ के मैथ की प्रैक्टिस कर रहे हो और बड़ी कैलकुलेशन आ जाए तो वहां पर बैठकर मल्टीप्लाई करो कॉपी पर पेन से। कैलकुलेटर का यूज नहीं करना है, कैलकुलेटर आपकी क्षमता को घटाता है, ठीक है। तो कैलकुलेटर से दूरी बनानी है, ठीक। साइंस के लिए बहुत से बच्चे पूछते रहते हैं, और साइंस के लिए मैं सबसे अच्छा तरीका बताता हूं, सिक्स से लेकर टेंथ तक के कुछ बच्चे पकड़ो और उन्हें ट्यूशन पढ़ाओ। आप खुद पढ़ो मैथ रीजनिंग और शाम को उनको एक दो घंटे पढ़ाओ साइंस। जब तक आपका एग्जाम होना होगा तब तक आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी बहुत अच्छी हो चुकी होगी। सच में आप पढ़ा के तो देखो, इस चक्कर में मत पढ़ो कि मैं कोई सी किताब उठाऊंगा और कुछ पॉइंट्स याद करूंगा और आपकी साइंस पूरी हो जाएगी। साइंस एक ऐसा टॉपिक है, ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें कि अच्छी नॉलेज होना जरूरी है। अच्छी नॉलेज कब होगी? जब आप बच्चों को पढ़ाएंगे। तो आप कोई भी जब टॉपिक पढ़ाएंगे बच्चों को तो उसकी थ्योरी भी पढ़ाएंगे, उसका फॉर्मूला भी बताएंगे, उससे रिलेटेड साइंटिस्ट या फिर लॉ भी बताएंगे, जो उसमें फॉर्मूला आएगा उसकी ऐसा यूनिट भी बताएंगे, और इसी तरह के सवाल पेपर में पूछे जाते हैं। ईडी मतलब है engineering drawing. Engineering drawing CBT two में आपका एक सब्जेक्ट है, उसको शॉर्ट में पढ़ना, बहुत ज़्यादा लॉन्ग में मत पढ़ना, ठीक है, वो लंबे लायक है नहीं, ठीक। पता चले आप अपना बहुत ज़्यादा समय उस पर लगा दें और पेपर में उतरे नंबर का वो आई ना रहा हो। इसी तरह से जीके पर भी आपको बहुत ज़्यादा समय खर्च नहीं करना है। क्यों? क्योंकि इस बार सीबीटी टू से जीके का हिस्सा हटा दिया गया है, तो सीबीटी वन में है सिर्फ, तो आप सिर्फ और सिर्फ कुछ नंबर के लिए, दस नंबर के लिए आप बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। मैं इतना मानता हूं कि आप ट्रिक से पढ़ लीजिए। कुछ ऐसे चैनल यूट्यूब पे हैं जो कि ट्रिक से समझाते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक आप ट्रिक से पढ़ लीजिए। और मेरी तो भैया जीके जीरो बटा लड्डू थी, इसलिए मैं कह रहा हूँ आप में से बहुत से ऐसे बच्चे होंगे जिनकी जीके अच्छी होगी, तो जीके में उनका काम वैसे ही हो जाएगा। तो जीके पर आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं लगाना, क्योंकि सीबीटी टू में नहीं आ रहा और सीबीटी वन में भी बहुत कम नंबर का आता है। मॉक और टेस्ट सीरीज आपको सॉल्व करनी है, ठीक है। इन पर मेनली ध्यान रखना है कि आपको मॉक टेस्ट और टेस्ट सीरीज को अटेम्प्ट करना है।
अब मैं यहाँ पर आपको एक फ्री एएलपी की LIVE Test सीरीज बताता हूँ जो कि OLIVEBOARD की है। OLIVEBOARD एक वेबसाइट है, ऐप भी है। आप गूगल क्रोम पे जाएंगे, OLIVEBOARD डॉट इन खोलेंगे। ये मतलब फ्री है, इसमें आपका कोई रुपया नहीं लगना है, फ्री फंड का है। जो चीज़ आप रुपये दे के, अ, करते हैं टेस्ट सीरीज सॉल्व, वो ये फ्री में दे रहे हैं। हर वेडनेसडे थर्सडे ये टेस्ट कराते हैं और जब ये टेस्ट कंप्लीट हो जाता है थर्सडे की शाम, तो आपको ईमेल के द्वारा आपकी रैंक भेज देते हैं। इससे क्या फ़ायदा होगा, मान लीजिए 2000 वैकेंसी है टोटल, आपकी बहुत अच्छी तैयारी है, आप सोच रहे हो मैं टॉप करूंगा, तो आप ऐसे एग्जाम दीजिए जिससे आपको पता चले कि इन पचास साठ हज़ार बच्चों में क्या मैं टॉप 2000 में आ रहा हूँ कि नहीं आ रहा हूँ। तो ऑलिव डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, उस पर क्लिक करिएगा, ए, वो लिंक, ए, गूगल क्रोम में खुल जाएगा और टेस्ट को स्टार्ट करिएगा। आपको बिल्कुल वैसा एक्सपीरियंस मिलेगा जैसा कि, ए, रियल में पेपर हो रहा हो। एक घंटे का समय मिलेगा, 75 सवाल मिलेंगे, आप उसको सॉल्व करिए और देखिए आपके कितने नंबर आ रहे हैं। ठीक है, तो टेस्ट सीरीज में मैंने आपको बताया कि टेस्ट सीरीज एक बहुत ही अच्छा तरीका होता है अपने, एक तो उसको एक्सपीरियंस मिल जाता है कि भाई पेपर में ऐसा पेपर आएगा, है ना। दूसरी चीज़ उसको अपनी रैंक पता चल जाती है कि मेरे 75 में से इतने नंबर आ रहे हैं और इतने बच्चे अभी भी मुझसे आगे हैं, उनको मुझे पीछे करना है। इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के फिजिक्स के कुछ टॉपिक सीबीटी 2 में आएंगे, आप सिलेबस में से उनको देखकर उनको आपको कवर करना है। ठीक है, क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की फिजिक्स के कुछ टॉपिक सीबीटी 2 में है अलग से। टेंथ तक की तो साइंस है ही है, पर इलेवेंथ की फिजिक्स के भी कुछ टॉपिक हैं, आपको वो भी कवर करने हैं, तो इसीलिए सिलेबस के हिसाब से ही पढ़ें। ठीक, अब बात आती है टेक्निकल की। टेक्निकल सीबीटी 2 में टेक्निकल भी तो होना है। सीबीटी 2 के टेक्निकल को आप अभी से ही थोड़ा-थोड़ा कवर करके चलें, बहुत ज़्यादा देखो कठिन नहीं आता। मुझसे कोई पूछेगा कि क्या कठिन आता है, नहीं, टेक्निकल एग्जाम आसान आता है क्योंकि वो आईटीआई लेवल का होता है। तो उसमें टॉपिक वाइज आप बीच-बीच में पढ़ते रहिए, जिससे कि जब आप लास्ट में पढ़ें तो आपको एकदम से नया ना लगे। बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा पढ़ लेंगे तो लास्ट में एकदम से नया नहीं लगेगा। जो कंप्यूटर सब्जेक्ट आता है, कंप्यूटर के सब्जेक्ट के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा कठिन नहीं होते हैं, इजी लेवल के ही होते हैं। तो कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनको कि कंप्यूटर सब्जेक्ट को पढ़ना ही नहीं पड़ेगा और पेपर में सारे सवाल भी कर लेंगे। तो जैसे मैंने बताया, इंजीनियरिंग ड्राइंग पर बहुत ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना है, कंप्यूटर में बहुत ज़्यादा डीप नहीं पढ़ना है, बेसिक चीज़ें पढ़नी, बेसिक सवाल पूछे जाते हैं। इसके अलावा आपको किसी भी तरह की लड़ाई झगड़े में नहीं पड़ना है, जैसे कि आजकल चलते रहते हैं, क्योंकि आपको पता ही है सरकारी नौकरी में अगर आपके ऊपर कोई केस हो जाता है तो फिर आप सरकारी नौकरी मिलने में दिक्कत आती है। डेली प्रैक्टिस करनी है। सवाल आपका सिलेबस पूरा हो गया है तो आपको test series M, P Y Q, इस तरह के चीज़ें डेली प्रैक्टिस करनी है। इससे क्या होगा, टाइम का पता चलेगा, टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट एक बहुत ज़रूरी चीज़ है एग्जाम में। बहुत से बच्चे मैंने देखा एग्जाम दे के आते हैं, अरे मेरे दस सवाल छूट गए, मेरे बीस सवाल छूट गए, पता नहीं किस हिसाब से करते हैं सवालों को। तो ये कब सही होगा, जब आप प्रैक्टिस कर रखी होगी आपने अच्छे से, तो आपको पता है कि मुझे कितनी कितनी स्पीड से सॉल्व करना है जिससे कि मैं समय के अंदर अंदर कंप्लीट कर पाऊँ। अगला बहुत ज़रूरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है कि आप नोट्स बनाइए प्रॉपर। बहुत से बच्चे होते हैं कमेंट कि भैया पीडीएफ दे दो, सिलेबस की मैंने वीडियो डाली, बताओ आधे बच्चे पीडीएफ मांग रहे हैं। यार तुम चाहते हो कि तुम्हारी नौकरी लगे और तुम एक सिलेबस नहीं लिख पा रहे हो। अरे वीडियो को पॉज करो, सिलेबस को लिखो, अपने हाथों से लिखोगे दस बातें ज़्यादा याद रहेंगी। पीडीएफ तुम नज़र मारोगे और यूं फेंक दोगे। तो हमेशा ध्यान रखना, नोट्स खुद बनाओ, दूसरों से भी मत बनवाओ। दूसरे की हैंडराइटिंग में वो मज़ा नहीं है जो अपनी हैंडराइटिंग में, भले ही आपकी कितनी ही सड़ी हैंडराइटिंग हो, ठीक है। खुद नोट्स बनाओ। अभी जो आप नोट्स बनाओगे यही नोट्स आगे चलकर सीबीटी टू और दूसरे एग्जाम्स में काम आएंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं और अपनी तैयारी में इनमें से कोई पॉइंट्स से वंचित हैं तो थोड़ा सा आप आइडिया ले लीजिए। ये जो मैं पॉइंट्स बनाता हूँ ये मैं अपने और अपने दोस्तों के और दूसरों के एक्सपीरियंस से बनाता हूँ, ठीक है। ये मैं कुछ ऐसे नहीं कि कहीं से कुछ निकाल लाया, ये सब एक्सपीरियंस के ही होते हैं। मैं खुद साइंस की ट्यूशन पढ़ाता था बच्चों को, मैं इलेवन ट्वेल्थ वालों को पढ़ाता था, पर मैं दूसरे बच्चों को सिक्स से टेन तक की सलाह भी देता हूँ क्योंकि वो उनके लिए आसान भी पड़ेगा। मैं तो तीन चार साल से ट्यूशन पढ़ा रहा था इलेवन ट्वेल्थ वालों को, तो मुझे तो साइंस में कोई दिक्कत नहीं लगी। तो पर आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनके की साइंस कमज़ोर होगी, तो उसको अच्छा करने के लिए आप सिक्स से टेन तक के बच्चों को साइंस पढ़ाइए। जब आप कोई टॉपिक उनको पढ़ाने जाएंगे, मान लीजिए आज आपको उनको इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस पढ़ाना है, तो आप उनको पढ़ाने से पहले खुद भी तो आधा घंटा पहले पढ़ेंगे। आप अच्छे से पढ़ेंगे कि रेजिस्टेंस की क्या डेफिनेशन होती है, रजिस्टर्स क्या होते हैं, क्या इसकी ऐसा यूनिट होती है, सीरीज में क्या फॉर्मूला होता है, पैरेलल में क्या फॉर्मूला होता है, ठीक है, वोल्टेज सीरीज में सेम रहता है या पैरेलल में सेम रहता है, करंट सीरीज में सेम रहता है, इस तरह के कई सारे पॉइंट आपको मिलेंगे। जब आप पढ़ेंगे तो आप उस टॉपिक को चालीस पचास परसेंट समझ पाएंगे, पर जब आप उसको टॉपिक को पढ़ के पढ़ाएंगे तो सत्तर अस्सी परसेंट उस टॉपिक को समझ जाएंगे। पढ़ाने में ज़्यादा अंतर होता है, आदमी बहुत ज़्यादा दिमाग का यूज़ करता है पढ़ाने में। आप खुद पढ़ा के देख लेना, आपको आइडिया लग जाएगा। साइंस के लिए सबसे अच्छा तरीका है कंप्लीट करने का कि आप ट्यूशन पढ़ाइए। मैथ रीजनिंग तो आप सुबह पढ़ ही रहे हैं, मान लीजिए डेढ़ घंटा मैथ, डेढ़ घंटा रीजनिंग, या दो दो घंटे, जितना भी आपकी मतलब क्षमता है। मैं तो ज़्यादा देर नहीं पढ़ पाता हूँ, फ़ोनों में लग जाता हूँ। सही बात तो ये है, देखो इधर उधर लग जाता हूँ, ठीक है। पर बहुत से बच्चे पढ़ लेते हैं, कोई कहता मैं आठ घंटे पढ़ लेता हूँ, कोई छः घंटे पढ़ लेता हूँ, ठीक है। और हाँ, मैं यहाँ पर एक पॉइंट जोड़ना भूल गया दोस्तों। पॉइंट ये है कि भैया मज़े करो। सुबह अगर आप पढ़ ले रहे हो तो शाम को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। शाम को दोस्तों के साथ खेलना हो खेलो, घूमना हो घूमो, शादी दावत हो तो उसमें जाओ, है ना। पर अगर आपको पता है शाम को शादी में जाना है तो दिन में एक डेढ़ घंटा पढ़ लो। शाम को अगर आपने समय बना रखा पढ़ने का तो उसको दिन में ही कंप्लीट कर लो। जब आप घूमोगे फिरोगे, खेलोगे कूदोगे ना तो आपकी मेंटल हेल्थ अच्छी रहेगी, आप डिप्रेशन में नहीं जाओगे, आप परेशान नहीं होगे। जो आप याद करोगे ना तो आपको जल्दी याद होगा, कोई चीज़ समझोगे जल्दी समझोगे। और सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई में घुसे रहोगे ना तो आपका दिमाग ना डब्बा गोल हो जाएगा, आपको समझ में आना कम हो जाएगा, आप टेंशन लेने लग जाओगे। तो इसलिए मज़े करने हैं, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। पढ़ाई के साथ साथ मज़े करने हैं, ये नहीं कि बस पूरे दिन पढ़ते रहे। तो मैं अपना बता रहा था कि भैया मैं ट्यूशन पढ़ाता था, इसलिए मुझे खुद को लगता है कि मुझे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिला इसका। और आप लोगों को भी मैं यही कहता हूँ कि आप भी ट्यूशन पढ़ाइए, साइंस आपकी कंप्लीट हो जाएगी, मैथ रीजनिंग आप डेली पढ़िए, ठीक है। जीके आपकी जो भी है शायद अच्छी हो शायद कमज़ोर हो, पर अगर कमज़ोर है तब भी आप अगर मैथ रीजनिंग साइंस को लेकर चलते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि सीबीटी वन में जीके बहुत कम है और सीबीटी टू से हटा दी है। उम्मीद है आपको इस वीडियो में कुछ तो काम का लगा होगा। अगर कुछ भी काम का लगा है, ये टेस्ट सीरीज का भी ध्यान रख लेना, फ्री है भैया, एक भी रुपया नहीं लग रहा है ना। तो आपको अगर कुछ भी काम का लगा है तो बढ़िया बात है भाई, वीडियो सफल हो गई। कोई बात हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।